दोहजार चौबीस चुनाव पर सट्टा बजार का करिंट डेटा सामने आया है जहां पहले चरन से लेके चौथे चरन तक जो अनुमान लगाया गया था उसमें एक बड़ा उलट फेर हो गया है सट्टा बजार में फलोदी सट्टा बजार सबसे भरोसेमंद माना जाता है और दोस्तों अभी फलोदी सट्टा बजार से जो चुनावी अंक्रे जारी किये गए उसने बीजपी की पैरों तले से जमीन खिसका दी है क्योंकि इस रिपोर्ट में बीजपी दोसों भी पार कर नहीं पा रही है कितनी सीटों पर अटकी है मूदी की पाटी बताएंगे आगे आपको साथ में इंडिया को फलोदी सट्टा बजार कितनी सीटे दी है वो भी जानेंगे तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा नमस कार स्वागत है आपका देशनीती पर कि देशनीती कि वल सची और पक्की खबरे कहा जाता है कि सट्टा बजार सबसे पहले चुनावी नतीजे को भाप लेता है कभी कभी सट्टा बजार ही चुनावी नतीजे तैय करता है उससाब से देखा जाए तो फलोदी सट्टा बज बजार ने तो मोदी शा की लंका धाने का एलान कर दिया बिना देर करें आपको मैं फलोधी सट्टा बजार से जो खबरे आ रही है जो रिपोर्ट हमारे हाथ लगी है उसके बारे में बता देती हूँ दोस्तों दिल्ली की साथ सीटों की बात की जाए तो दिल्ली की साथ में से दो सीटे बीज़पी के खाते में और पांच सीटे इंडिया गटपंधन के खाते में जाती हूई दिख रही है ले लडाक में दो सीटे हैं एक सीट बीज़पी के खाते में और एक सीट जो है इंडि में 36 सीटे जहां 40 में से 36 सीटे इंडिया एलाइंस या टीमसी के खाते में जा रही है और बीजोपी के खाते में महस बंगाल की 6 सीटे हैं मणिपूर की दो सीटे ही इंडिया एलाइंस के पास बीजोपी यहां पर शुन्य मेघालया मिजोराम और नागलैंड में बीजोपी ख रुपोर्ट है वहीं आपको मैं बता रही हूँ तो वहीं दोस्तों सिक्म की बात की जोए तो सिक्म की महज एक सीट पर चुनावे वो एक सीट इंडिया एलाइंस के खाते में जा रही है बीज़ोपी यहां पर शून्या तृपुरा की बात की जाए दो तृपुरा की दो इंडिया के खाते में एक सीट बीज़ोपी के खाते में जा रही है अरुनाचल प्रदेश की बात करें तो अरुनाचल की दो सीटे है अरुनाचल प्रदेश से है एक सीट इंडिया के खाते में एक सीट बीज़ोपी के खाते में असाम की बात की जाए तो असाम की आठ सीट जो है वो इंडिया गटबंधन के खाते में जा रही है आपको मैं बता दू मध्यप्रदिश में 39 सीटे हैं 39 में से 28 सीटे जो है 2019 में BJP जीती थी लेकिन इस बार जो है वहाँ पर कांटे का मुकाबला है वैसे भी कांटे का मुकाबला है और 60 बजार ने यहाँ पर कॉंग्रे को इंडिया गटबंधन को 10 सीटे दे दिया है लक्षुदीव की बात करें तो एक सीट जो है वो इंडिया के खाते में जा रही है बिजपी शुन्या पंडिचेरी की बात की जाए पूडुचेरी तो उसमें भी इंडिया एलाइंस के पास एक सीट जा रही है बिजपी शु लेंगना की 11 सीटे इंडिया के खाते में बीजोपी के खाते में 3 सीटे बीजोपी ते लेंगना में पिछली बाद 4 सीटे जीती थी 2019 में तमिलनाडो के 49 के 49 सीटे जो है वो इंडिया एलाइंस के पास जा रही है बीजोपी के खाते में 0 करनाटक की 25 सीटे जी हां 28 में से 25 इंडिया कटबंधन के खाते में जा रही है बिहार में 42 में से 39 सीटे जो है वो आर्जोडी और इंडिया एलाइंस यानि आर्जोडी कॉंग्रिस एलाइंस के पास इंडिया कटबंधन के पास जा रही है बिहार में इंडिया के पास बीजेपी के पास 11 सीटे जाती हुई नज खिलेश और कॉंग्रिस के खाते में जा रही है यानि इंडिया गटबंधन के खाते में 80 में से 43 सीटे जा रही है और 37 सीटों पर बीजोपी उत्तर प्रदेश में भी फस चुकी है उत्तराखंड की बात किर जाए तो 5 सीटों पर महस्चुनाव है बीजोपी 2 सीटों पर अट लक्ति हुई निजरा रही है और उत्राखंड में तीन सीटे इंडिया गटपंधन के खाते में जा रही है दोस्तों कर राजस्तान के बात करें तो 25 में से 12 सीटे इंडिया एलाइंस के खाते में और बीजोपी के खाते में 13 सीटे जबकि राजस्तान में 2019 में 25 में से 25 सीटे ही बीजेपी जीती थी लेकिन इस बार मामला गड़बरा गया वैसे भी लेकिन जो प्रडिक्शन सट्टा बजार के मुताबिक सामने आया है उस हिसाब से राजस्तान में 12 सीटे इंडिया जीत सकता है पंजाब की बात करें तो 13 में से 13 सीटे जो है वो अमादमी पार्टी का जो गड़बंधन है उसके खाते में जा रही है बीजेपी पंचाब में शुनिया हरियाना की बात की जाए तो Teaching सीटे इंडिया गडबंधन के खाते में 8 सीटे इंडिय गडबनधन के खाते में इसके अलावा दूस्तों वहांपर बीजेडी ही बीजू जरता जो है वो इंडिया गटबंधन के खाते में जा रही है और 18 सीटे जो है वो बीज़पी के खाते में जा रही है जारकंड की बात की जो है तो जारकंड की 10 सीटे जो है वो इंडिया गटबंधन के खाते में जा रही है और 4 सीटों पर बीज़पी सिमठती हुई जारकंड में जीत्ती हुई नजरा रही है गुजरात की बात करें तो गुजरात में भी इस सक्टा बजार के मुताबिक गुजरात में एक बड़ा उलट फेर होने जा रहा है फलोधी सक्टा बजार के मुताबिक इंडिया के खाते में गुजरात की साथ सीटे जा सकती है और बीजोपी के खाते में 19 सीटे 26 के 26 सीटे हमेशा से बीजेपी जीत्ती आई है लेकिन इस बार मामला यहां पर पूरी तरहां से गड़बढ़ा गया गोवा की बात की जाए तो गोवा की दो सीटों पर ही बीजेपी नहीं जीत पाई कि वहाँ पर इंडिया गटबंधन आगे हैं तो कुल मि 170 सीटे हैं जी हां और वहीं इंडिया गटबंधन के खाते में 300 से अधिक सीटे 320 प्लस जो है वो इंडिया गटबंधन के खाते में जाती हुई नजर आ रही है दोस्तों मैं पहले बता दू आपको कि देशनीती का ओपीनियन पोल ग्राउंड रपोर्ट पॉलिटिकल एक्स चुनाफ के दौरान हर एक रिपोर्ट जरूरी है दिल्चस्प है और जैसे मैंने आपसे कहा कि कभी के बार 60 बजार जो है न वो बड़ा उलट फेर का संकेत दे जाता है इसे लिए ये खबर हमने आप तक पहुँचाया है फलोदी 60 बजार की इस ओपीनियन पोल पर आपकी राय क्या है आपके टिका टिकपणी क्या है क्या वाके भारतिय जनोता पार्टी 170 में सिमट सकती है क्या 200 भी बीजेपी इस बार 543 में से पार नहीं कर पाएगी अगर फ्री एंड फेर इलेक्शन हो जाए तो फॉलोदी 60 बजार की इस ओपीनियन पर आप अपनी टिका टिक पनी जो भी होगी वो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा बाकि वीडियो पसंद आया होगा तो आखे फॉर्वड कीजिएगा लाइक कीजिएगा और ऐसे तमाम खबरों को पाने के लिए दिशनिती को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही बहुत बहुत शुक्रिया जय हिंद जय भारत